आयोध्या के श्री राम मंदिर के भव्य उत्गाटन की तारीक नजदी का रही है ऐसे में हैधरबाद की एक कमपनी मंदिर के लिए लकडी का काम पूरा करने में जुटी है ये काम शेहर के एक वर्कशॉप में किया जा रहा है तैयार की जा रही चीजों में बहतरीन सागौन की लकडी से बने श्री राम मंदिर के दर्वाजे भी शामिल है सोने की परत वाले इन दर्वाजों पर खुबसूरत नकाशी भी की गई है तमिलाडू के साथ बड़ई और कारिगर जून 2023 से श्री राम मंदिर के दर्वाजों को बनाने और डिजाइन करने में लगे हुए है लकडी के काम की देखरे करने वाली कंपनी के मेनेजर के मुताबिक मंदिर के दर्वाजे और दूसरे सामान बनाने में लचीली और लंबे वक्त तक चलने वाली बहतरीन क्वाल्टी की सागाउन लकडी का इस्तमाल किया गया है The quality of carving is also extremely fine and very fine detailed carving is done All the workers who are working for my company and my team are from all the carvers I cannot say them workers they are fine master carvers They are from Tamil Nadu All these people are from Kanyakumar Arcellistice And they are working since three generations in the same field So we are lucky and we are blessed with the opportunity to do this फर्म को भरोसा है कि वो 22 जनवरी को श्री राम मंदिर के उद्गाटन से पहले अपना काम पूरा कर लेगी